Hello everyone, this is Pawan Sharma. बात करते हैं market analysis for eighteenth of August. कल हमारा जो है निफ्टी और बैंक निफ्टी का वीकली डेरिवेटिव एक्सपायरी का डे है, तो हमें जो है एक बात का ध्यान रखना है। अगर आप नए ट्रेडर हैं तो थोड़ा सा दूर रहें और आप पुराने हैं तो एक बात का और ध्यान रखिएगा। जैसे मैं हमेशा कहता हूं, कभी भी नेकेड कॉल और पुट बाय ना करें, एक स्ट्रेटजी के हिसाब से चलें अगर आपको लॉन्ग टर्म में पैसा बनाना है तो। इस टाइम एक और चीज का याद हो अगर आप पुरानी बात का, हमने कहा था कि मार्केट जो है अभी हमें थोड़ा टाइम तक रुलाएगा। और क्यों रुलाएगा? Because इस टाइम क्या हुआ था, ये जो बियर मार्केट चल रहा था ये अभी तक का सबसे वर्स्ट बियर मार्केट माना गया है। और इसके अकॉर्डिंगली अगर हम बात करते हैं तो अब हम दो ग्रुप में बट गए हैं। पहला ग्रुप वो है जो कहता है मार्केट बुलिश है और ये जो है लाइफ टाइम हाई बनाएगी, अनदर लाइफ टाइम हाई, और ये जो बियर रन है ये टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के एंड तक चलेगा। ठीक है, ये ग्रुप हमारा ये हो गया। दूसरा ग्रुप कह रहा है कि नहीं, ये बियर मार्केट का पार्ट है, मार्केट राइज कर रही है। तो अब हम हो गए हैं डाइसी, हमें नहीं समझ में आ रहा हमें क्या करना है। इसीलिए हम अपना बड़ा आउटलुक लेकर नहीं चल रहे हैं, हम छोटे छोटे आउटलुक के साथ में आगे मूव कर रहे हैं। हम ये देख रहे हैं कि हमारा दस दिन का पंद्रह दिन का आउटलुक क्या होगा, उसमें क्या फायदा होता है। उसमें हमारा जो है टारगेट छोटे होने की वजह से हमारे Stop Loss भी बहुत छोटे होते हैं, तो उसके वजह से हम आराम से इस फेज को कवर कर सकते हैं, इधर मे बी ऑन कॉस्ट और विदाउट लूजिंग एनी मनी और may be in small profit, अगर हम प्रॉपरली रिस्क मैनेजमेंट का ध्यान रखेंगे। और एक और बात का ध्यान रखिएगा, एक और चीज मैंने आपसे कहा था वो था ये, अगर आप यहां नोटिस करेंगे ये वाला, ये इसका रेसिस्टेंस है, अभी ये रिसेंटली Breakout हुआ है, ऊपर हमारे पास में एक और रेसिस्टेंस आ जाएगा एटीन थाउजेंड। कभी भी जब मार्केट किसी लेवल को ब्रेक करती है, जो पैटर्न ब्रेक हुआ था हमारा ट्रेंड लाइन वाला, इसको ब्रेक किया, अभी तक उसके ऊपर सपोर्ट नहीं बना है, भागता चला गया। इस टाइप के पैटर्न को हम जल्दी से फॉलो नहीं करते हैं। तो अब हमें क्या करना है, हमें या तो इसको नीचे आते हुए देखना है जहां पे सेवनटीन सेवन फिफ्टी से लेके सेवनटीन एट हंड्रेड के लेवल आपको देखने को मिलेंगे एट this point. और अगर ये इसको ब्रेक करके एक और भाग जाता है तब हमारे लिए अगला सपोर्ट निकल के आएगा एटीन थाउजेंड। कल की बात अगर याद हो, हम जो है कंप्लीटली ग्लोबल मार्केट के साथ चल रहे हैं, ठीक है। तो कल जो वापस से अगर देखें, अगर यू एस का मार्केट पॉजिटिव रहेगा तो हमारा मार्केट भी पॉजिटिव ओपन होगा। तो अगर मैं आपको इस टाइम दिखाऊं यू एस का मार्केट, ये हमारा यू एस का मार्केट है, और अगर मैं इसको फाइव मिनट चार्ट पे आपको दिखाऊं तो ये फिलहाल ऐसे गिर रहा है।
और ये minus two forty five point down हो चुका है और S G X Nifty minus thirty two point down हो चुका है। इसके अकॉर्डिंगली मैं ये कह सकता हूं कल हम गैप डाउन करेंगे और इसीलिए मैंने आपसे कहा था कल भी कि अब मैं पुट लेना शुरू कर दूंगा। रीजन, जब मार्केट बहुत ज्यादा राइज कर जाती है और उसके जो ओवरबॉट कैटेगरी में चला जाता है वहां पे हमें पुट लेना ज्यादा फायदेमंद रहेगा। लेकिन दूसरी बात याद रखिएगा, मैं नेकेड पुट नहीं लेता हूं, मैं इसको प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के साथ में ट्रेड करता हूं। तो यहां पे आज हमने कुछ पुट लिए हैं और उसका फायदा हमें कल देखने को मिलेगा। अब कल क्या करना है हमें, अगर इसको आप वापस से देखेंगे तो ये आपका, आपको याद है आज मैंने आपको कुछ लेवल्स प्रोवाइड किए थे टेलीग्राम में। उन लेवल्स के अकॉर्डिंगली आपका यहाँ पे रेसिस्टेंस था, यहाँ पे एक सपोर्ट था समय क्लोज टू है, और यह अस्सी के आसपास था, और नीचे की तरफ सेवन फिफ्टी था, सीधा सेवन एटी या I think seven eighty था। तो हमारे पास दो सपोर्ट थे और दो रेसिस्टेंस थे। देखिए उसने पूरा दिन उसी लेवल के आसपास जो है स्पेंड किया आफ्टर ब्रेकिंग this level. तो हमारे लिए इसी तरह से कल भी हम देखेंगे हमारे पास इंट्राडे में क्या सपोर्ट क्या रेसिस्टेंस आता है इंट्राडे के लिए। और अभी हम जो लेवल डिसाइड करते हैं वो लेवल क्या होता है, कभी कभी हमारे पास में जो है मार्केट को देखने का टाइम कम होता है, तो हम पहले ही डिसाइड कर लेते हैं कि हमारे इन दोनों लेवल्स के अकॉर्डिंगली मार्केट चलेगा और हम इन्हीं के अकॉर्डिंगली अपने ट्रेड लेंगे। हमारा हाई आज बना था नाइन सिक्सटी फाइव का, तो हम क्या करेंगे सेवनटीन नाइन सेवेंटी के ऊपर बाय करेंगे। हालांकि मैं इसमें आपसे कह सकता हूं कि आप इसको जो है अगर कंफर्टेबली ट्रेड करना है तो एटीन थाउजेंड तक आप जो है कोई बाय मत कीजिएगा। ऊपर जाता है एटीन थाउजेंड के रेसिस्टेंस फेस करे तो आप सेल ऑन राइज कर दीजिएगा, और अगर एटीन थाउजेंड को सपोर्ट बना लेता है तभी हमारा वहां पे उसके ऊपर बाय बनेगा। लेकिन अभी जैसे आपने देखा ग्लोबल मार्केट का वो तो डाउन चल रहा है, डाउन हम क्या करेंगे सेवनटीन नाइन हंड्रेड और एट एटी तक हम जाएंगे, सेवनटीन नाइन हंड्रेड और एट एटी। रीजन ये आज हमारा जो है सपोर्ट लेवल था जो आज पूरे दिन मार्केट के लिए था, उसके नीचे सीधा जो है फॉल आता बड़ा, कम से कम कुछ नहीं तो डेढ़ सौ पॉइंट का फॉल हमें देखने को मिल रहा था, एक सौ तीस पॉइंट का। तो इस लेवल को ब्रेक होने के बाद में हम सेल कर सकते हैं। अगर हाँ इसी के आसपास खुला तो सेवनटीन नाइन हंड्रेड के नीचे भी हम जो है आराम से ट्रेड ले पाएंगे। तो ये लेवल रहेगा सेल, इस लेवल को ब्रेक करने के बाद सेल और इसके ऊपर जाने के बाद बाय। और अगर यहाँ पे आपको मिलता है तो मैं कहूंगा अवॉइड करें, ज्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है, एटीन थाउजेंड ही रखें, इसको हम हटा देते हैं। तो ये रहेगा हमारा फॉर निफ्टी। बात करते हैं बैंक निफ्टी के बारे में। बैंक निफ्टी आज वीकनेस शो कर रहा था इनिशियली, मतलब जो है around ten thirty eleven o'clock तक बैंक निफ्टी काफी वीकनेस शो कर रहा था। उसके अकॉर्डिंगली अगर हम देखेंगे उसने क्या किया था, पूरा दिन जो सपोर्ट लिया था वो लिया था थर्टी नाइन थ्री फिफ्टी पे।
वहीं पे जंप, वहीं पे जंप और उसी के बाद भाग गया। उसके ऊपर जो है थर्टी नाइन फाइव हंड्रेड का हमारा रेसिस्टेंस है, इसके ऊपर जाता है बाय करेंगे, यहां पे रेसिस्टेंस फेस करता है तो सेल ऑन राइज करेंगे, और अगर वो जो है नीचे आके नीचे गिरता है तो भी यहां आप सेल कर सकते हैं। इतना इजी रहेगा। रीजन बीइंग हमारे पास अगर लेवल पहले से पता हो तो आप आराम से, और कभी कभी एक बात ध्यान रखिएगा, एक वर्ड होता है नो ट्रेडिंग जोन, ये ट्रेडर्स का अपना बनाया हुआ होता है, या इसको आप जोन ट्रेडिंग को भी कह सकते हैं, जोन ट्रेडिंग। अगर आप जोन ट्रेडिंग करते हैं तो उसमें ये वर्ड आपको देखने को मिलेगा। ये वर्ड कहता है आपसे कि अगर मान लीजिए किसी लेवल पे, जैसे आप यहां देख रहे हैं, इस लेवल के बीच में आपके पास में ना तो कोई बाय अपॉर्चुनिटी है ना कोई सेल अपॉर्चुनिटी है, तो इस कंडीशन में आप बिल्कुल सेल नहीं करेंगे। इसमें हम क्या करते हैं, अर्ली एंट्री या लेट एंट्री। लेट एंट्री फिर भी चल जाएगा, लेट एंट्री में फिर भी आपके पास स्कोप होता है कि हाँ आप प्रॉफिट में निकलेंगे। अर्ली एंट्री में तो बिल्कुल निकलेगा, और जहां ट्रेड नहीं लेना वहां नहीं लेना। It's like जो होता है दलदल होता है, स्वैम्प होता है, वहां पे मना किया जाता है कि यहां नहीं जाना, उसके चारों तरफ से आप निकल जाएंगे, उसमें नहीं जाएंगे। क्यों? चांसेस ये हैं कि आप लकी हुए तो आपको जो है प्रॉफिट मिल जाएगा, आप वहां से निकल जाएंगे, और अगर अनलकी हुए तो मना किया था ना, आप अंदर भी जा सकते हैं, तो आपका लॉस भी हो सकता है। इसीलिए इस लेवल को ब्रेक होने के बाद में सपोर्ट बनाए या यहीं पर रेजिस्टेंस करें तो आप बाय सेल करेंगे, और ये लेवल स्पेसिफिकली रहेगा सेल के लिए। मैं अभी आपको बाय ऑन डिप बिल्कुल नहीं कहूंगा, इस टाइम सेल ऑन राइज के लिए जो है आप रेडी रहेंगे, और ये लेवल रहेंगे हमारे बैंक निफ्टी में। Stock Selection में हमारा पहला पिक रहेगा I C I C I Pru Life. Reason देखिए, पहला अटेम्प्ट यहां हुआ था, ये था हमारा समय ऑन the earning day, समय अप्रैल। दूसरा हमारा अटेम्प्ट यहां हुआ था, तीसरा अटेम्प्ट यहां हुआ, Breakout हुआ, चौथा अटेम्प्ट इमीडिएटली थोड़े से टाइम में ही हो गया। तो ये तो कंफर्म हो गया कि यहां से हमारे पास में एक Breakout है, और अब जो है पाँच सौ पचासी को ब्रेक करने के बाद में फर्दर राइज के काफी अच्छे चांसेस हैं, और अगर नीचे गिरता है तो पाँच सौ पचहत्तर के बाद में फिर से सपोर्ट मिलेगा पाँच सौ पैंसठ का, which means ये लेवल ब्रेक करता है तो आराम से आपको टारगेट मिलेगा छह सौ का, और अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है, सॉरी ये वाला लेवल ब्रेक हो जाता है तो आराम से फिर से आपको टारगेट मिलेगा पाँच सौ पैंसठ का। और ये Breakout की वजह से ऐसा लग रहा है कि काफी अच्छा राइज कर सकता है, बट जैसे हमने देखा कि we expecting gap down now, so because of that we should also look out for this level which is five seventy five, और टारगेट रहेगा पाँच सौ पैंसठ से लेके पाँच सौ साठ तक नीचे जा सकता है आईसीआईसीआई प्रू लाइफ। अगला देखते हैं यहां पे हमारे पास में है बेल। बेल काफी राइज कर चुका है और आज देखिए उसने बनाया है बियरिश एनगल्फिंग पैटर्न और ये टू नाइंटी के नीचे अच्छा सेल इनिशिएट करेगा और टू नाइंटी थ्री के ऊपर आपका बाय बनेगा। ये लेवल ब्रेक हो जाता है, आराम से जो है आप इसको सेल कीजिएगा। और अगर इस लेवल को ब्रेक करने के बाद में वहां पे सस्टेन कर जाता है, जहां चांसेस कम लग रहे हैं, but we should never predict कि हाँ ऐसा ही होगा। आप सिर्फ ये कह सकते हैं कि ये वाला जो है साइड स्ट्रांग है और ये वाला साइड थोड़ा सा वीक है बस, लेकिन ये नहीं कह सकते कि ऐसा होगा ही होगा। तो अगर ये लेवल जो है ब्रेक हो जाता है और सस्टेन कर जाता है इसके नीचे, तो आपके लिए बनेगा सेल और टू नाइंटी थ्री के ऊपर आपका बनेगा बाय इन बेल। अगला स्टॉक है हमारे पास में, that is Wipro. Wipro में भी वही सिचुएशन है। पहले तो इसने क्या किया था और फिर देखिएगा, it means last में चल के विप्रो जो है आपको थोड़ा सा जो है बता रहा है कि हाँ अब हमारे पास एक Breakout आ सकता है। जो रिसेंट हाई था वो ये था, आज क्लोजिंग इसके ऊपर हुआ है और इसका जो हाई बनाया वो बनाया है फोर फोर्टी फाइव का। तो बस इसके ऊपर ही हम बाय करेंगे और फोर फोर्टी के नीचे हम सेल करेंगे। ठीक है, तो ये लेवल ब्रेक हो जाता है, ब्रेक होने के बाद में आपके लिए एक अच्छा बाय बनेगा, वहां से आपके राइज के चांस बन जाएंगे और फोर फोर्टी के नीचे आपके लिए एक अच्छा सेल बनेगा। और अगर यहाँ सस्टेन कर जाता है तो आपके लिए एक कंफर्टेबल जो है सेल बनेगा और यहाँ पे आपका टारगेट आराम से फोर थर्टी टू तक जा सकता है। और इसके ब्रेक होने के बाद में ऐसा लग रहा है फोर सिक्सटी के लेवल आपको आराम से फोर फिफ्टी फाइव पे और फोर फिफ्टी फाइव तक आराम से आपको जो है टारगेट मिलेंगे विप्रो के अंदर। अगला ट्रेड रहेगा हमारे पास सन टीवी। आपको याद है मैंने कहा था आपसे जो है निफ्टी के अंदर कि अगर कोई लेवल ब्रेक होता है उस ब्रेक को, Breakout को हम ज्यादा नहीं कंसिडर करते। जब वो Breakout होने के बाद में उसको सपोर्ट बनाता है तब हमारे लिए वो कंसिडरेबल हो जाता है। वो है ये वाला, यहाँ पे रिसेंट Breakout आया है, आज उसने इसको होल्ड कर लिया है। अब कल इसके लिए चांस है अपने आप को प्रूव करने का कि या तो ये फोर सेवेंटी नाइन को ब्रेक करता है तो ये बनेगा सेल कैंडिडेट। ठीक है, फोर सेवेंटी नाइन को ब्रेक करता है तो आराम से सेल बनेगा और वापस से फोर एटी फाइव ब्रेक करता है तो वापस से ये बाय के लिए जाएगा, because ये क्या करता है टच करके भागेगा और अगर ऐसे भागेगा तो हमारे लिए अच्छा सा सेल बनेगा सन टीवी के अंदर। अगला ट्रेड रहेगा हमारे पास में that would be Mahindra and Mahindra. हुआ क्या है महिंद्रा एंड महिंद्रा में, अभी इसके जो टारगेट थे, देखिए कोई भी स्टॉक का टारगेट दिया जाता है और बहुत सारे ट्रेडर उसी टारगेट के बेसिस बाय करते हैं। और अभी जो भी एक इवेंट था, अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल लॉन्च किया है, उससे पहले स्कॉर्पियो वाला, सारे इवेंट ऑलमोस्ट क्लोज ही हो चुके हैं और टारगेट भी अचीव हो चुका है ट्वेल्व फिफ्टी का। हो सकता है थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आए, ट्वेल्व ऑलमोस्ट थर्टीन हंड्रेड तक का गया है इसे। तो हमारे पास में आज का लो है ट्वेल्व सेवेंटी, ये लो हमारे लिए सेल को इनिशिएट करेगा, ठीक है। अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है तो कंफर्टेबल आप सेल कर पाएंगे, रीजन मैंने आपको बता ही दिया है। इन केस अगर ये राइज करता है ट्वेल्व एटी फाइव को, तो ये वापस से थर्टीन हंड्रेड के लिए भागेगा और थर्टीन टेन का भी आपके लिए टारगेट हो सकता है। और इसके नीचे आपके पास में may be twelve six fifty five और ट्वेल्व फोर्टी फाइव का आप आराम से इसमें टारगेट ले सकते हैं महिंद्रा एंड महिंद्रा में।